सबसे पहले क्लोज टेस्ट है। क्लोज टेस्ट में आपको प्रश्न नंबर एक के विकल्प दे रखे हैं। आओ स्टार्ट करते हैं। देखो, art movement is described as a dash और way of doing art that spans over a dash of time that is subtly और dash different from another movement of art. Art movement is described as a dash. Art movement को इस रूप में डिस्क्राइब किया जाता है, ठीक है, किस रूप में? या तो दे रखा है वे ऑफ डूइंग आर्ट, या तो कि कैसे आप आर्ट करते हो उसका तरीका, और या फिर क्या टाइप का मतलब तो पता है प्रकार होता है, स्टाइल का मतलब विधा, मतलब way of doing something, style का मतलब यही है way of doing something, like का मतलब के जैसे होना, और प्रैक्टिस का मतलब है कोई भी चीज अपना रखी हो आपने, आचार व्यवहार में ले रखी हो, वो सब। तो यहाँ पे चूंकि वे ऑफ डूइंग दे रखा है इसलिए और, और लग रखा है और ऑल्टरनेटिव कंजंक्शन है, तो यहाँ पे जैसा शब्द ये है ऐसा ही शब्द इधर वाला आएगा, तो यहाँ आ जाएगा स्टाइल। तो art movement is described as a style, art movement को डिस्क्राइब किया जाता है एक स्टाइल के रूप में, या फिर किस रूप में, way of doing art, art को करने के रूप में। दैट स्पैन्स ओवर, स्पैन का मतलब अवधि होती है, और ये जो आर्ट मूवमेंट है वो फैला हुआ होता है, मतलब किस अवधि में होता है ये बता रहा है, डैश ऑफ टाइम। तो आपको यहां पे आगे वाला देखना है, पहले वाले में तो ध्यान रखे होगा आ ही गया अपना, पहले वाले में तो आ ही गया। आर्ट मूवमेंट जो है वो डिस्क्राइब किया जाता है एक स्टाइल के रूप में या वे ऑफ डूइंग आर्ट के रूप में। ये कुछ ऐसा है जो कि इस प्रकार के समयावधि में फैला हुआ होता है, मतलब ये आर्ट मूवमेंट, कला संबंधी आंदोलन इस समय तक चलता है। तो आप देखिए यहाँ पे अगर आपको कोलोक्वियल्स पता हो कि यहाँ पे क्या जुड़ सकता है, तो ऑफ टाइम के साथ क्या जुड़ सकता है, पीरियड ऑफ टाइम जुड़ सकता है। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा पीरियड ऑफ टाइम, ठीक है। दैट इज सटली, सटली का मतलब होता है सूक्ष्म रूप से, आगे ले चलता हूं। सटली का मतलब होता है सूक्ष्म रूप से। सूक्ष्म रूप से का मतलब हो गया कि जो एकदम बारीक रूप से कहें, या फिर इस प्रकार का डिफरेंट होता है अनदर मूवमेंट ऑफ आर्ट, जो एक और आंदोलन माने आर्ट का उससे। तो या तो सटली डिफरेंट होता है या फिर कैसे डिफरेंट। तो एक बात तो समझनी है कि ये एडजेक्टिव है और एडजेक्टिव से पहले मॉडिफायर जो है वो क्या लगता है, एडवर्ब लगता है। एडवर्ब लगेगा तो इसका मतलब यहां पे इजी तो नहीं लगेगा, क्योंकि इजी तो एक एडजेक्टिव है, राइट। और दूसरा अदरवाइज है वो कंजंक्शन है, तो ये भी नहीं लगेगा।
बात समझ में आ रही है क्या भाई? या तो सटली डिफरेंट और या फिर ऐसे डिफरेंट, बचे दो, या तो सटली डिफरेंट या डिस्टिंक्टली या न्यूली डिफरेंट। अब न्यूली डिफरेंट से तो क्या मतलब है कि नया अलग है, इसलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा? डिस्टिंक्टली। डिस्टिंक्टली का मतलब होता है विशिष्ट रूप से, स्पेशल तरीके से, ठीक। तो यहां पे आपका आंसर होगा डिस्टिंक्टली। तीन आंसर्स हमारे आ गए। पहले में मैंने किया कि आर्ट जो है वो या तो एक तरीका है, मतलब एक स्टाइल है, या फिर एक तरीका है आर्ट को करने का जो कि एक पीरियड ऑफ टाइम में फैला हुआ होता है, जो कि सटली या डिस्टिंक्टली डिफरेंट होता है, ठीक है। क्लोज टेस्ट इसी का नाम है कि पीछे वाली चीजों को लेकर चलना पड़ेगा, आगे वाली चीज जोड़ते लेकर चलना पड़ेगा, तब जाके आंसर्स आएंगे। किससे अलग है? इस चीज से अलग है। The style और मेथड, अब देखो यहां से भी पता लग रहा है कि स्टाइल आना चाहिए था, तो स्टाइल है या तरीका जो है मूव्स और changes to a different way if you will. यदि आप चाहेंगे तो ये जो विधा है, ये तरीका है आर्ट मूवमेंट का, ये बदल सकता है, ठीक है, इतना समझ में आ जाना चाहिए। These styles are used to dash art practised by a group. तो ये जो स्टाइल्स हैं, ये जो तरीके हैं काम करने के या आर्ट को करने के, उनका इस्तेमाल किया जाता है, उनको यूज किया जाता है किस लिए? टू के साथ लगाना है। यहां दो ऑप्शंस तो सेम है। इमेजिन का मतलब विजुअलाइज करना ही है। अगर आप कल्प, कल्पना करके किसी तस्वीर को अपनी आंखों के सामने देखते हैं वो तो है विजुअलाइज। इमेजिन का मतलब भी कल्पना करना है। इग्नोर यहां पे नेगेटिव टोन का वर्ड है। अगर ऊपर से लेकर अब तक आपने पढ़ा है तो कहीं पर कोई नेगेटिव बात हमने की है क्या? इसलिए इग्नोर आ नहीं सकता। आपके पास ऑप्शन बचे ये कि या तो विजुअलाइज आए या डिस्क्राइब है या इमेजिन आए। जब मैंने आपसे कहा कि इमेजिन इक्वल्स टू विजुअलाइज, तो दोनों चीजें सेम है, इसका मतलब यहां पे जो आंसर आना चाहिए वो क्या आएगा? डिस्क्राइब आएगा। तो ये कहना चाह रहा है कि ये जो स्टाइल्स हैं उनका उपयोग किया जाता है आर्ट को डिस्क्राइब करने के लिए। कौन सी आर्ट? ये वो आर्ट है जो प्रैक्टिस की जाती है एक ग्रुप के द्वारा। ग्रुप किसका है? अब ये ग्रुप है किसका? Group of actors, group of businessman, group of vendors, group of artist. किसकी चर्चा कर रहे हैं? आर्ट की बात कर रहे हो तो आर्टिस्ट आ जाएगा, कलाकारों का ग्रुप होता है, ठीक है। Within the same time period and और रीजन, तो ये जो आर्टिस्ट हैं या तो होते हैं सेम टाइम पीरियड के, मतलब जिस काल का एक आर्टिस्ट उसी काल का, मतलब इनको कंटेम्प्रेरी आर्टिस्ट आप कह सकते हो, समकालीन, या फिर होते हैं एक ही क्षेत्र के। Some art dash that have been influenced by another, तो कुछ आर्ट ये जो हैं, क्या चीज? कुछ art movements, scenes, books, pictures. किसकी बात कर रहे हैं शुरू से? आर्ट मूवमेंट की बात कर रहे हैं, तो इसलिए यहां पे आंसर क्या आ जाना चाहिए आपका? आर्ट मूवमेंट्स ही आना चाहिए। तो कुछ आर्ट मूवमेंट्स जो हैं, कुछ आर्ट मूवमेंट्स जो हैं That have been influenced, जो कि प्रभावित रहे हैं अनदर आर्ट मूवमेंट से। अब देखो यहाँ भी मूवमेंट दे रखा है तो इसका मतलब यही आएगा। ये मैंने प्रीवियस ईयर से उठाया क्वेश्चन आ रखा है एसएससी में। शो ऑब्वियस डैश, ये दिखाते हैं स्पष्ट रूप से ऐसी चीज। क्या दिखाते हैं? ये दिखाते हैं ऑब्वियस रूप से सेम, अलाइक, सिमिलरिटीज, ईगरनेस। एक बात समझिए, ऑब्वियस है वो एडजेक्टिव है क्योंकि ओ यू एस दे रखा है। ऑब्वियस के बाद में नाउन चाहिएगा, नाउन चाहिएगा तो इसका मतलब ये काट दूं मैं, क्योंकि सेम तो डिटर्मिनर होता है, ठीक है। अलाइक काट दूं, अलाइक एडजेक्टिव भी होता है, एडवर्ब भी होता है, आपको नाउन चाहिए, नाउन चाहिए तो ये दो बचते हैं। सिमिलरिटीज समानताएं, ईगरनेस उत्सुकता को बोलते हैं, ईगरनेस का मतलब कुछ काम करने में इंटरेस्ट को बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कुछ आर्ट मूवमेंट जो कि इन्फ्लुएंस्ड रहे हैं अन्य किसी आर्ट मूवमेंट से, वो दिखाते हैं कि उनमें स्पष्ट रूप से क्या है, सिमिलैरिटीज हैं, समानताएं हैं। While others seem to defy, defy का मतलब क्या होता है? डिफाई का मतलब है डिसोबे करना, अनादर करना। जबकि अन्य जो हैं, वे कुछ तो हो गई समान, और अन्य जो आर्ट फॉर्म्स हैं वो क्या हैं, वो यहाँ पे ऐसा लगता है कि डिफाई करती हैं अपनी कजिन्स को। कजिन्स का मतलब यहाँ पे है सिमिलर, कजिन्स का मतलब केवल चचेरा भाई या बहन नहीं होता, कजिन का मतलब यहाँ पे जो है ये है सिमिलर, उन जैसा ही, ठीक है ना। ये नोट करने की बात है क्योंकि आगे मैंने एक क्वेश्चन जोड़ा हुआ है इसमें, वहाँ पे तभी आएगा आंसर जब इसका पता होगा आपको, इसलिए हर छोटी बात को नोट करना है, छोड़ना कुछ भी नहीं है। कुछ आर्ट मूवमेंट जो हैं जिनको कि इन्फ्लुएंस किया गया है अन्य आर्ट मूवमेंट के द्वारा, वो दिखाती हैं स्पष्ट रूप से समानताएँ, जबकि अन्य जो हैं वो ऐसा लगता है कि वो अपने जैसी मतलब जो आर्ट फॉर्म्स हैं, आर्ट मूवमेंट्स हैं, उनसे क्या करती हैं, डिफाई मतलब सिमिलरिटी नहीं है। क्यों नहीं है? Because of, because of benefits, because of limitations, because of time, because of distance. भाई कुछ तो समान है, कुछ असमान है। असमान क्यों है? क्योंकि उनके पास क्या लिमिटेशंस हैं उनकी, मतलब उनसे ज्यादा आगे वो उस बाउंड्री से ज्यादा आगे जा नहीं सकती, मतलब उनमें एक पेरीफेरी है, एक बाउंड्री है, वहीं तक कुछ, आ, मतलब फैल सकती हैं, आगे नहीं फैल सकती। बेनिफिट्स का लाभ है, टाइम का समय है, डिस्टेंस का दूरी है, तो बाकी तो लॉजिकल चीज नहीं है अगर आपने ऊपर से देखते हुए चले हो तो। आगे देखिए, it is interesting to study the differences, ये बहुत ही रोचक है कि हम अध्ययन करें किसका, डिफरेंसेस का, अंतर का। अंतर किसमें? Between art dash and also to study the different dash of art. It is interesting to study, बहुत ही रोचक है कि हम स्टडी करें किस चीज का, डिफरेंसेस का, अंतर का। अंतर किसमें? अंतर इस इसमें, between art dash, art what, between art flow, between art movements, between क्या आ जाएगा, मूवमेंट्स आ जाएगा। कि हम अध्ययन करें आर्ट मूवमेंट्स का, and also to study the different dash of art, और साथ में हम स्टडी करें डिफरेंट इसके आर्ट का, क्या आएगा, time zone, length, duration, periods.
क्या आना चाहिए? पीरियड्स आना चाहिए। ये सब अगर आपने पूरा पढ़ा तो कुछ आंसर तो इसी के अंदर दे रखे थे, तो क्लोज टेस्ट को इस तरह से करना चाहिए कि पूरा पढ़ना है, आसपास चीजों को साथ लेके चलना है। अब आपके पास कॉमन एरर्स हैं, मार्क करना शुरू करो, क्या आपका आंसर आ रहा है, उसके बाद बताता हूं कि क्या आंसर है और क्यों आंसर है। हाँ जी, हेमा डजंट डू हो, डज हो या डिड हो, ये वर्ब में पढ़ते हैं हम, इन सभी के साथ में कौन सी फॉर्म लगती है? बेस फॉर्म। बेस फॉर्म लगती है तो हैज नहीं आएगा, क्या आएगा? हैव। ठीक है, ये मत समझना कि हेमा सिंगुलर है तो यहां पे हैज आएगा, अगर डज नहीं होता तो हैज ही आता, लेकिन डज के कारण यहां पे हैव है। Second one, my mother is having grey hairs, क्या होना चाहिए? यहां दो चीजों की गलतियां हैं। एक तो आप याद रखेंगे कि हैव के दो फंक्शन होते हैं। हैव या तो होता है एक्सपीरियंसिंग हैव, और या फिर हैव होता है पजेसिव। मतलब या तो हैव काम करता है रखने का, और या फिर हैव काम करता है अनुभव करने का। ये दो काम करता है हैव। जब ये रखने का काम करता है तो उसके साथ में आईएनजी हम लगाते नहीं है, और जब ये अनुभव करने का काम करता है तो उसके साथ में हम आईएनजी प्लेस कर सकते हैं। ये बात पता होनी चाहिए आपको। हैव का अर्थ अगर रखना है तो उसमें आप आईएनजी नहीं लगा सकते, अगर एक्सपीरियंस करना है तो उसमें आईएनजी लगा सकते हो। यहां बताओ रखने का सेंस है कि अनुभव करने का सेंस है? रखने का ही है, पोजेशन है। तो मेरी मदर के ग्रे हेयर हैं ये कहना चाह रहा है। तो एक तो गलती ये हो गई कि यहां पे इज हैविंग ना होके हैज होना चाहिए था। दूसरा, यहां दे रखा है हेयर्स, हालांकि हेयर्स पॉसिबल है, अगर थोड़ा सा इसको यूं मैं समझ लूं कि ब्लैक हेयर है और कुछ सफेद बाल हैं तो ठीक है। एक बात ये भी समझ में आनी चाहिए कि अगर बालों की बात करेंगे तो ग्रे का मतलब क्या होता है? व्हाइट, क्योंकि ये ब्लैक से व्हाइट जनरली अगर करेंगे तो कलर चेंज होता है, चेंज होगा तो सीधा व्हाइट नहीं होगा, वो कुछ यहाँ पे ग्रे कलर लेके रहेगा, इस कारण से ग्रे का मतलब व्हाइट पढ़ते हैं आप। अगर यहाँ पे कोई रेफरेंस दे रखा होता, कॉन्टेक्स्ट दे रखा होता तो हम इसको हेयर्स कर देते हैं। ऐसा कुछ नहीं है तो मैं ये मान के चलता हूं कि इसको अनकाउंटेबल के रूप में ही यूज करना था, तो हेयर्स के स्थान पे क्या हो जाएगा? हेयर। तो नंबर दो भी गलत है और तीन भी गलत है। ऐसा हालांकि रेयर होता है, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि यहाँ दोनों गलतियां हैं। आपको हेयर वाले कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि हेयर का अर्थ अगर दे रखा है बाल, तब तो ये अनकाउंटेबल नाउन है, और अगर दे रखा है इसका मतलब स्ट्रैंड, बालों की लट, तो ये काउंटेबल है। तो यहां पे तो बाल की बात ही कर रहे हैं, अगर टू थ्री फोर कोई संख्या मेंशन की होती तो हम हेयर्स कर देते हैं इसके अंदर। ठीक है, अगले में आ जाइए। O dear do have some relief on my nerves, ये कह रहा ओ प्रिय थोड़ा सा मुझे राहत दो, मुझे बख्शो।
कोशिश करें। Oh dear do have some relief on my nerves. देखो ये डू अगर हटा भी दें अपन तो फर्क पड़ रहा है क्या इस पे? Have some relief on my nerves बात एक ही है, ठीक है। डू तो हम तब लगाते हैं जब आपको इंफेसाइज करना हो, जब आपको स्ट्रेस डालना हो, जोर देना हो, ऐसा कुछ इसमें नहीं है तो डू को हटा देंगे, सीधा have some relief on my nerves. Nerves जो है ना वो आपके एक प्रकार से मानसिकता का संकेत है। आप बहुत टेंस्ड अगर हैं तो आप नर्व्स मतलब उसके लिए यूज करते हैं आप, तो इसलिए यहाँ पे आपका आंसर डू हटकर आ जाएगा, have some relief. Once you graduate get a job would be easier. आप एक बार ग्रेजुएट हो जाओ तो जॉब प्राप्त करना आसान हो जाएगा। क्या होगा? देखो ये you subject है, इसकी वर्ब तो ये है। अगर ये सब्जेक्ट वर्ब हो गए तो इसका मतलब ये वुड बी का सब्जेक्ट कौन सा है, तो वुड बी का सब्जेक्ट ये बनाएँगे। और ये चूँकि फिलहाल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो फर्स्ट फॉर्म तो सब्जेक्ट बन नहीं सकता, तो सब्जेक्ट बनाने के लिए आपको या तो नाउन चाहिए या प्रोनाउन चाहिए। वर्ब को हम चेंज कर सकते हैं नाउन में, तो गेटिंग करना पड़ेगा, ये जेरेंड बन जाएगी, नाउन बन जाएगी, इसलिए आपका आंसर हो जाएगा दो नंबर। बात समझ में आ रही है? He has been working here for quite some time. वह यहाँ कुछ समय से काम कर रहा है। क्या होना चाहिए? वह यहाँ कुछ समय से काम कर रहा है। क्वाइट गलत है, गलत है, क्यों? गलती निकालनी जरूरी है ऐसे, कोई गलती नहीं है, नो एरर। बस इतना जरूर याद रखेंगे, फोर के साथ टाइम है तो परफेक्टिव एस्पेक्ट है, तो ये परफेक्टिव एस्पेक्ट आ रहा है यहाँ पे, मतलब परफेक्ट कंटिन्यूअस आ रहा है। I decided to climb to the top of the hill. To के साथ कौन सी फॉर्म? बेस फॉर्म, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? Climb. Reading provides nutrition with the mind. देखो रीडिंग, ये सब्जेक्ट, ये वर्ब, ये ऑब्जेक्ट, ये इसका रिसीवर, यही तो है। रीडिंग प्रोवाइड करता है, प्रोवाइड करता है न्यूट्रिशन, प्रोवाइड किसको करता है? माइंड को। तो माइंड हो गया रिसीवर, रिसीवर हो गया तो क्या लगा दोगे? टू। आपका आंसर क्या हो जाएगा? थ्री। बात समझ में आ गई? Despite of minimal use of technology, बहुत आसान है ये तो। डेस्पाइट में क्या नहीं आएगा? ऑफ नहीं आएगा। इन स्पाइट के साथ में ऑफ आता है, डेस्पाइट से ऑफ हटता है, इन दोनों का मतलब के बावजूद है। इसको ट्रांसलेट करें तो मतलब क्या हो गया? Despite minimal use of technology, मतलब बहुत कम इस्तेमाल होने के बावजूद they are able to manage everything in a simple manner. वो हर चीज को सिंपल मैनर में मैनेज करने के लिए एबल हैं, सक्षम हैं। नेक्स्ट, Sri Lanka is an island country into the Indian Ocean, south of India. Sri Lanka is an island country, into नहीं आएगा, इन आएगा, in the Indian Ocean. Into movement के लिए आता है तो ये आएगा नहीं। और ये सोचना मत कि यहाँ पे आप साउथ के पहले द लगा दें, यहाँ पे साउथ कोई डायरेक्शन की वैसे बात नहीं कर रहा, ये तो भारत के दक्षिण में क्या है उसकी बात कर रहा है, इस कारण से यहाँ पे द लगाने की आवश्यकता है नहीं। I am content with what I make and I am found simple joys in seeing a smile on customers face when they smell the jasmine flowers. एक तो कंटेंट के साथ में विद लगता है, ये पता होना चाहिए, नहीं पता हो तो नोट करेंगे। कंटेंट के साथ विद लगेगा, इसका मतलब संतुष्ट होना होता है। इसके साथ साथ आपको सेटिस्फाइड के साथ विद लगाना होता है, इसके साथ आपको ग्रेटिफाइड के साथ विद लगाना है, और आपको विद लगाना है प्लीज्ड के साथ। तो इन सभी के साथ में विद का प्रयोग करेंगे। एक तो ये बात पता होनी चाहिए, कंटेंट विद होगा, सेटिस्फाइड विद होगा, ग्रेटिफाइड विद होगा, प्लीज्ड विद होगा। इन सभी का मतलब है संतुष्ट होना, खुश होना। ठीक है, तो यहां प्रॉब्लम क्या है, ये एम फाउंड कैसे आ सकता है, क्योंकि बी के साथ में अगर वर्ब की थर्ड फॉर्म है तो उसको पैसिव माना जाएगा, और एम फाउंड का मतलब है कि मुझे पाया गया, जबकि सेंटेंस के मीनिंग के अकॉर्डिंग तो आई यहाँ पे सब्जेक्ट बन रहा है। सब्जेक्ट अगर ये है, डूअर ये है, तो ये पैसिव नहीं हो सकता, तो फिर एक्टिव में चेंज करो तो आई हैव फाउंड कर सकते हो। ठीक है, आई हैव फाउंड तो हो ही सकता है, ये एक्टिव वॉइस हो गया, ये एम फाउंड पैसिव था तो पैसिव नहीं बनेगा।